तथ्यों को समीक्षा कर करके और उसमें से निर्णय बाहर कर कर मैं एक मशीन की तरह हो गया हूँ। एक त्रुटि को खत्म करना एक अच्छी सेवा जैसा है और कभी-कभी एक नई सच्चाई या तथ्य की स्थापना से भी बेहतर होता है। एक आदमी जो एक घंटे का समय बर्बाद करने की हिम्मत करता है, उसे जीवन के मूल्य की खोज नहीं हुई है। एक आदमी की दोस्ती उसके मूल्य के सर्वोत्तम माप हैं। संतुलन में एक अनाज यह निर्धारित करेगा कि कौन सा व्यक्ति जीवित रहेगा और कौन मरेगा, कौन सी किस्म या प्रजाति संख्या में बढ़ेगी और कौन सी घटेगी या अंत में विलुप्त हो जाएगी। वर्तमान के लिए भविष्य कितना प्रमुख है जब ये बच्चों द्वारा घिरा हुआ है। मानव जाति के लंबे इतिहास में और जानवरों की तरह भी, जिन्होंने सबसे प्रभावी ढंग से सहयोग करना और सुधार करना सीखा है, वे प्रबल हुए हैं। एक वैज्ञानिक को कोई इच्छाएं, कोई प्रेम नहीं होना चाहिए, उसके पास बस एक पत्थर का दिल ही है। नैतिक संस्कृति में सर्वोच्च संभव स्टेज वह है जब हम यह स्वीकार करते हैं कि हम अपने विचारों को नियंत्रित करने के लिए तैयार हैं। यदि कोई अपने संगी मनुष्यों के विषय में अच्छी राय जानना चाहता है तो वह वही करे जो मैं कर रहा हूं, उन्हें चिट्ठियों से चिढ़ा। एक नैतिक अस्तित्व वह है जो अपने अतीत और उनके उद्देश्य पर ध्यान देने योग्य है, कुछ को स्वीकृति देने का और कुछ को अस्वीकार करने का। सभी जीवों के प्रति प्रेम मनुष्य का सबसे महान गुण है। अगर मुझे फिर से जीने का मौका मिलता तो मैं कुछ कविता पढ़ने और हर हफ्ते कम से कम एक बार कुछ संगीत सुनने का नियम बना देता। प्यार और सहानुभूति के अलावा जानवर सामाजिक प्रवृत्ति से जुड़े अन्य गुणों को प्रदर्शित करते हैं जिन्हें हम में नैतिक कहा जाएगा। इंटेलिजेंस इस बात पर आधारित है कि जीवित रहने के लिए आवश्यक चीजों को करने में एक प्रजाति कितनी कुशल हो गई। आदमी जीवनयापन के साधन से अधिक दर पर बढ़ रहा है। अगर गरीबों की दुख प्रकृति के नियमों से नहीं होकर हमारे संस्थानों द्वारा हो तो हमारे पाप महान है।
मैं अन्य पुरुषों के नेतृत्व का आंख बंद करके पालन करने के लिए उपयुक्त नहीं हूँ। मैंने हाल ही में शेक्सपियर को पढ़ने की कोशिश की है और इसे इतना असहनीय रूप से नीरस पाया कि इसने मुझे झकझोर दिया। एक स्त्री किसी पुरुष के साथ सेक्स के लिए कभी इनकार नहीं करती है जो उनकी कामुकता से विलक्षित होती है। हम यहाँ आशाओं या भय से संबंधित नहीं हैं, केवल सत्य के साथ जहां तक हमारे कारण हमें इसे खोजने की अनुमति देते हैं। किसी त्रुटि को समाप्त करना उतनी ही अच्छी सेवा है जितनी कभी-कभी एक नए सत्य या तथ्य की स्थापना से भी बेहतर। जिन जानवरों को हमने अपना गुलाम बनाया है उन्हें हम अपने बराबर समझना पसंद नहीं करते। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और अगर ऐसे ही प्रेरणादायक वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही एजुकेशनल वीडियो लाता रहता हूं।